नमस्कार दोस्तों, आर्ट ऑफ ट्रेडिंग की एक और लर्निंग वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो कुछ खास होने वाली है क्योंकि ये जो आगे की चार Candlestick की वीडियो मैं आप लोग के लिए बनाने वाला हूं, ये मेरी फेवरेट Candlestick है क्योंकि इन्हीं चार कैंडलों से मैंने trading में प्रॉफिट बनाना स्टार्ट किया था। शुरुआती सेशन में मैं इस चार Candlestick को फॉलो करता था और चार Candlestick से ही मैं धीरे धीरे करके Stocks में ट्रेड कर करके मैं धीरे धीरे पैसे बनाने लगा, धीरे धीरे मैं प्रॉफिट में आने लगा। उसके पहले मैंने बहुत सारी चीज़ें अप्लाई की, बहुत सारे मूविंग एवरेज, बहुत सारे बोलिंजर ब्रांड, तो आरएसआई, तो मैकडी, तो और पता नहीं क्या क्या चीज़ें मैंने दो ढाई साल अप्लाई की, मुझे कुछ चीज़ें समझ में नहीं आई, कंटिन्यू लॉस होता गया। तो उसके बाद मैंने फिर ये डिसाइड किया कि मेरे पास कुछ करने के लिए अब बचा नहीं था, तो मैंने ये रूल्स बनाया कि मैं अपने कुछ रूल्स बताऊँ बनाऊँगा और उस रूल्स के बेस पे मैं Candlestick को फॉलो करना स्टार्ट करूँगा, Candlestick को मैं ट्रेड करना स्टार्ट करूँगा। ध्यान रखिएगा, Candlestick बड़ा सब्र का काम है। अगर Stocks मार्केट में आपके पास सब्र नहीं है, आपके पास धैर्य नहीं है, आपके पास पेशेंस नहीं है, तो आप यहाँ पे पैसा कभी नहीं बना सकते, क्योंकि जब तक आपका सेटअप बनेगा नहीं ना तब तक आपको पैसा बनेगा नहीं। ध्यान रखिएगा, क्योंकि हमारे सेटअप पे हमें बिलीव होता है, तो जब तक आपका सेटअप नहीं बनेगा तब तक यहाँ पे पैसा नहीं बनेगा, क्योंकि पैसा मार्केट बिलीव का देता है और बिलीव आपको तब तक नहीं आएगा जब तक आपकी कंडीशन पे आपका सेटअप ना बने। तो मैंने Candlestick को धीरे धीरे फॉलो करना स्टार्ट किया, तो उसमें से ये चार Candlestick मेरी फेवरेट Candlestick है, क्योंकि पहले मैंने इन चार पे काम करना स्टार्ट किया। साल भर इन चार पे काम करने के बाद में हर दो दो महीने में मैं दो दो Candlestick और ऐड करते गया। उसके बाद जैसे मोरूबोजू ऐड करते गया मैं, फिर ट्वीजर टॉप, ट्वीजर बॉटम, ऐसे ऐसे Candlestick को मैं ऐड करते गया। तो इसी तरह से आप लोग भी पहले किसी दो या तीन Candlestick को फॉलो कीजिएगा, उसको फॉलो करने के बाद धीरे धीरे जैसे उसमें सक्सेस रेट आपका अच्छा होने लगेगा तब उसमें और Candlestick अप्लाई कीजिए। लेकिन शुरुआती दौर में आप ये दो या तीन Candlestick के लिए बैठे रहिए, अगर मिलता है तो ट्रेड करेंगे, नहीं मिलता है तो शांति से बैठे रहेंगे। ध्यान रखना, अगर आपको चीज़ें सीखनी है ना तो ये सब सारी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ ना, इसको पहले आप Stocks में अप्लाई करना। Stocks में अगर आप प्रॉफिट बनाना सीख गए तो धीरे धीरे आप bank Nifty में इन चीज़ों को फॉलो करोगे तो पैसा बना लोगे, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट इसे bank Nifty option में अप्लाई करोगे ना तो शायद अगर दो दिन भी ये Candlestick नहीं चली तो आपकी कैपिटल खत्म हो जाएगी, या फिर आप लोग रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट करते नहीं हो तो आपकी कैपिटल खत्म हो जाएगी। तो इसलिए मैं बोलता हूँ पहले Stocks में अप्लाई करो, Stocks से आपको कॉन्फिडेंस आएगा, उस कॉन्फिडेंस को जब आप bank Nifty में लेके आओगे ना तब यहाँ पे आपका ऑप्शन में पैसा बनेगा। शुरुआती दौर में ही ऑप्शन में मत घुस जाओ आप लोग Candlestick देख के, क्योंकि Candlestick की मूवमेंट को पहले जज करना होता है, उसके कंडीशन को समझना होता है, किस तरह से हमें उसे अप्लाई करना है, किस जगह पे बनेगी तब हमें करना है। देखिए Candlestick तो हर जगह कुछ ना कुछ Candlestick तो बनती रहेगी, लेकिन क्या वो हमारी कंडीशन में बनी है, ये सब सारी चीज़ें इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो जो मेरी चार फेवरेट Candlestick है उनमें से एक ये Candlestick है, तो इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिए, सीखिए, समझिए। अगर अभी तक आपने हमारा art of trading app download नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, जा करके आप art of trading app download कर लीजिए। बहुत सारे Candlestick पैटर्न की वीडियो चार्ट में वहाँ पर पोस्ट करते रहता हूँ, जिसको आप देखिए, समझिए और सीखते रहिए।
ध्यान रखिएगा ग्रेव स्टोन दोजी जो है वो एक बेरिश कैंडल है और ये कैंडल इस तरीके से दिखती है। इसका कलर का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, ये रेड बन रही है कि ग्रीन बन रही है, इससे कलर से हमें कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन ग्रेव स्टोन दोजी इस तरीके से बनेगी, टॉप पे जा करके बनेगी, लेकिन इसको कहाँ पे अप्लाई करना है ये ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़ तो एक चीज़ ध्यान रखिए कि डेली चार्ट में ट्रेंड निगेटिव होना चाहिए। निगेटिव ट्रेंड का मतलब क्या होता है पहले ये समझ लीजिए, नहीं तो आप लोग यहीं पर गलतियाँ करते हो, गलत जगह पर जाकर Candlestick को ट्रेड करते हो, फिर आपके एसएल होते हैं तो आप लोग बोलते हो Candlestick काम नहीं करते। भाई Candlestick के कुछ रूल्स है, उस रूल्स को फॉलो करो पहले। अब मान लीजिए कि जैसे आज मान लीजिए कि मार्केट मान लीजिए बेरिश क्लोज हुआ, आज मार्केट क्या हुआ, बेरिश क्लोज हुआ, ठीक है। डेली चार्ट पे मार्केट ने ये रेड कैंडल बनाई और यहाँ पे आके क्लोज किया। अगले दिन मार्केट वापस नीचे की साइड में जा रहा, मार्केट वापस नीचे की साइड में जा रहा और नीचे की साइड में जाके वापस ऊपर की साइड में जाने लगता है। मान लीजिए थोड़ा सा नीचे आया और नीचे जाके वापस ऊपर की साइड में जा रहा और यहाँ पे आके टॉप पे कुछ बनाएगा ना, यहाँ पे आके टॉप पे ग्रेव स्टोन बनेगी तब वो काम करेगी। ऐसा नहीं कि मार्केट का ट्रेंड अप है और यहाँ पे आप जाके इसका ग्रेव स्टोन दोजी ढूंढ रहे हो तो यहाँ पे आके फाइव मिनट या फिफ्टीन मिनट में मत ढूंढना। कब ढूंढना है, जब मार्केट का ट्रेंड निगेटिव है, यानी अगले दिन के, यानी जिस दिन का इसने रेड कैंडल ये बनी है, मान लीजिए ये, ये वाली कैंडल रेड है और रेड के नीचे ही अगर मार्केट जा कुछ ऊपर जाता है, कुछ यहाँ पे पुल बैक आता है और वहाँ पे जाके टॉप के आसपास कुछ बनाता है, या फिर आठ दस कैंडलों का जो मैं पैटर्न बताऊंगा उस पैटर्न के बाद बनाता है, तभी हम उसको फॉलो करते हैं। ध्यान रखिएगा ट्रेंड के साथ में ट्रेड करेंगे। ग्रेव स्टोन दोजी को ऐसा नहीं कि मार्केट कंटिन्यू ऐसे ऊपर की साइड में जा रहा है, मार्केट डेली चार्ट पे कंटिन्यू ऊपर जा रहा और यहाँ पे फाइव मिनट पे कहीं पे जाके आपको यहाँ पे ग्रेव स्टोन दोजी बनाया तो इसको ट्रेड करेंगे, यहाँ पे आप ट्रैप हो जाओगे। मार्केट हमेशा एक दिन की पहले कैंडल देखो कि एक दिन की कैंडल यहाँ पे रेड होनी चाहिए और रेड कैंडल के बाद अगले दिन मार्केट मान लीजिए कुछ नीचे जाता है, फिर यहाँ पे कुछ पुल बैक आता है, पुल बैक में यहाँ पे अगर इसको ग्रेव स्टोन दोजी मिलती है तो हम यहाँ पे इसको ट्रेड करेंगे। अभी मैं चार्ट पे चीज़ों को समझाऊंगा, दिखाऊंगा। पहले आप समझ लीजिए कि हमेशा ट्रेंड की साइड में ट्रेड करना है। इसके मान लीजिए ये कैंडल, अब ये मान लीजिए कि ये वाली कैंडल ग्रीन बनी हुई है और ग्रीन बनने के बाद में अगले दिन मार्केट धीरे धीरे करके ऊपर की साइड में जा रहा है और यहाँ पे फाइव मिनट के चार्ट पे कहीं पे टॉप के आसपास ग्रेव स्टोन दोजी बनाएगा, तो यहाँ पे मैं ग्रेव स्टोन दोजी को ट्रेड नहीं करूंगा क्योंकि मार्केट का ट्रेंड क्या है, अप ट्रेंड है। तो अप ट्रेंड में मैं अप ट्रेंड वाली कैंडल ढूंढूंगा। क्या ढूंढूंगा कि मार्केट यहाँ से थोड़ा सा करेक्ट होकर नीचे की साइड में आए और यहाँ पे कोई बुल कैंडल मेरे लिए बनेगी तब मैं इसे ट्रेड करूंगा, मैं इसे ट्रेड नहीं करूंगा यहाँ पे। तो चीज़ों को समझिएगा, यही यही आपका नुकसान दे दिए। यही गलतियां आप लोग करते हो कि आप अप ट्रेंड में जाकर के इसे ट्रेड करते हो, डाउन ट्रेंड में जाकर के आप क्या करते हो, अप ट्रेंड वाली ट्रेंड कर ट्रेड करते हो और अप ट्रेंड में जाकर के डाउन ट्रेंड वाली ट्रेड करते हो। तो यही आपका सबसे बड़ा नुकसान है। सबसे बड़ा जो Candlestick का आप लोग गलतियां करते हो Candlestick में, ये यही करते हो। हमेशा मार्केट के ट्रेंड की साइड वाली Candlestick फॉलो करनी है। मार्केट एक दिन अगर रेड में क्लोज कर दिया, अगले दिन इस क्लोजिंग से नीचे ही कंटिन्यू ट्रेड कर रहा हो, थोड़ा सा पुल बैक आया तो यहाँ पे कोई भी बेरिश कैंडल बनेगी वो काम करेगी। यहाँ पे यहाँ पे अप ट्रेंड वाली कैंडल मत ढूंढो कि यहाँ पे कोई अप ट्रेंड वाली कैंडल बने तो मैं इसे बाइंग करूंगा।
बाइंग कब करेंगे? जब एक दिन ग्रीन है और अगले दिन जाके कोई कैंडल बाइंग वाली बनेगी तो हम बाइंग कर सकते हैं। लेकिन एक दिन अगर पहले एक दिन इसने रेड क्लोज किया और अगले दिन इसके नीचे ट्रेड करा तो हमेशा हमें बेरिश कैंडल ढूंढनी है, क्योंकि हम ट्रेंड की साइड में चल रहे हैं और एक दिन का ट्रेंड यहाँ पे क्या है, निगेटिव है। चीज़ों को समझिएगा। अब मैंने बता दिया कि ग्रेव स्टोन दोजी दिखती कैसी है, इस तरीके से दिखेगी ग्रेव स्टोन दोजी कैंडल, ठीक है। इस तरीके से नीचे की साइड में थोड़ा सा ये पिन यहाँ पे रहेगा, इस तरह से यहाँ पे दिखेगी, टी टाइप की दिखेगी ये थोड़ी। तो कभी-कभी यहाँ पे थोड़ी सी बॉडी भी हल्की सी रहती है बॉडी, तो इस कैंडल को हम बोलते हैं ग्रेव स्टोन दोजी। ये बहुत अच्छा वर्क करती है। अगर मार्केट का ट्रेंड डाउन हो उसमें कहीं पर भी ये बनेगी तो ये बहुत अच्छा वर्क करेगी। वर्क कब करेगी ये ध्यान रखिएगा, डाउन ट्रेंड में भी हमें कुछ पुल बैक चाहिए। पुल बैक कितना चाहिए? पुल बैक कम से कम यहाँ पे हमें छः कैंडलों का चाहिए। ध्यान रखिएगा छः कैंडल तक चलेगा, छः से सात कैंडल का पुल बैक। मान के चलिए ये कैंडल ग्रीन यहाँ पे बनती हुई जा रही है, लेकिन क्या हुआ है मार्केट अगले दिन क्या किया, ये निगेटिव क्लोज करके यहाँ से आया। मार्केट ने अगले पिछले दिन क्या किया, यहाँ से ट्रेड करके आके यहाँ पे ये क्लोज किया। अब मार्केट फाइव मिनट के चार्ट पे धीरे धीरे करके मार्केट ऊपर की साइड में यहाँ पे जा रहा और कहीं यहाँ पे जाके हमें ग्रेव स्टोन दोजी यहाँ पे जाके मिल गए। तो इसे हम ट्रेड करते हैं, ग्रेव स्टोन दोजी को इसे ट्रेड करते हैं क्योंकि ये एक निगेटिव कैंडल है, ये एक बेरिश कैंडल है। जब भी यहाँ पे ग्रेव स्टोन दोजी बनेगी, जैसे ही ग्रेव स्टोन, ध्यान रखिएगा ग्रेव स्टोन दोजी के लिए पिछली कैंडल की लो की जरूरत नहीं हमें, जैसे ही कैंडल ग्रेव स्टोन दोजी के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगी, मान लीजिए कि इसका जो लेवल है वो है वन थाउजेंड हाई है और ये जो ग्रेव स्टोन दोजी का लो पॉइंट है वो है यहाँ पे नाइन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स। तो जैसे ये नाइन्टी सिक्स के बाद ये दो तीन टिक चार टिक यहाँ पे मार देगी, मैं यहाँ पे ट्रेड कर लूँगा, ये हमारा एसएल होगा। टारगेट हमेशा ध्यान में रखिएगा, जहाँ से ये स्टार्ट होती है वहीं पे आती है, जहाँ से ये स्टार्ट करके जाती है ना वापस ये इसी जगह के आसपास आ जाती है। तो यहाँ पे पहला टारगेट आप यहाँ पे हमेशा पॉइंट सेवन सेवन परसेंट का पकड़ लेना और सेकंड टारगेट यहाँ पे पकड़ लेना वन पॉइंट टू टू का। ये ध्यान रखना, टारगेट यहाँ पे थोड़े से बड़े रहते हैं। एसएल आपका हमेशा जैसे थाउजेंड का हाई लगा है तो आप वन थाउजेंड वन लगा लेना। थाउजेंड का Stocks है तो वन रुपये ऊपर, टू थाउजेंड का Stocks है तो टू रुपये ऊपर। अब मान लीजिए कि फोर थाउजेंड का स्टॉक है तो थ्री रुपये ऊपर लगा लेंगे, एसएल तो यहाँ पे चलेगा। मान लीजिए bank nifty है तो कम से कम पंद्रह से बीस पॉइंट ऊपर आपको लगा के रखना पड़ेगा। ध्यान रखना ये कैंडल को हम फाइव मिनट और फिफ्टीन मिनट में फॉलो करेंगे। फाइव मिनट और फिफ्टीन मिनट में इसको हम फॉलो कर सकते हैं। फाइव मिनट में भी फॉलो कर सकते हैं और फिफ्टीन मिनट में भी फॉलो कर सकते हैं। फिफ्टीन मिनट में भी छः से सात कैंडल कम से कम बननी चाहिए और फाइव मिनट में भी कम से कम, अ, यहाँ पे छः से सात कैंडल बननी चाहिए। डेली चार्ट पे अगर हम इसे देख रहे हैं, कहीं डेली पे हम इसे देख रहे हैं तो यहाँ पे कम से कम चार कैंडल का निगेटिव, चार कैंडल का अपट्रेंड हमें होना चाहिए। ध्यान रखिएगा चार कैंडल का अपट्रेंड होने के बाद ये ध्यान रखिएगा कि डेली चार्ट पे ये जरूरी नहीं है कि पिछले दिन ये निगेटिव क्लोज करके गया। डेली चार्ट पे अगर ये टॉप पर भी बन रहा है तो भी हम ट्रेड करेंगे, लेकिन फाइव मिनट के चार्ट पे अप ट्रेंड में जाके टॉप पे बन रहा है तो इसे हम ट्रेड नहीं करेंगे। हमेशा एक ट्रेंड, जैसे एक डाउन ट्रेंड आया, डाउन ट्रेंड के बाद एक पुल बैक आ रहा है, इस पुल बैक में जाके बन रहा है तो हम इसे यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। सबसे अच्छा ये काम तब करती है जब ये किसी रजिस्टेंस के आसपास बनेगी। किसी भी रजिस्टेंस के आसपास अगर ये कैंडल बनती है तो ये बहुत अच्छा वर्क करती है। यही आपके एक्सपीरियंस में ऐड करना है आपको कि कहाँ पे रजिस्टेंस के पास बन रही है, कहाँ पे सपोर्ट के पास कैंडल बन रही है। बेरी अगर बुलिश कैंडल सपोर्ट के पास बन रही है तो बहुत अच्छा वर्क करेगी, बेरिश कैंडल रेजिस्टेंस के आसपास बन रही है तो बहुत अच्छा वर्क करेगी। तो ये सब चीज़ें आपको ऐड करनी है। एक चीज़ ध्यान रखिए, कोई भी चार कैंडल अगर आप पहले फॉलो कीजिएगा ना तो उस चार कैंडल में कम से कम आपका सक्सेस रेट 65% से ज़्यादा का होना चाहिए, तभी आप उसके बाद कैंडल ऐड करना। अभी जो मैं चार कैंडल बताने वाला हूँ, जैसे ग्रेव स्टोन दोजी, इसके आगे के तीन कैंडल मैं आप लोग को और बताऊंगा, उसमें कम से कम आप एक कैंडल पे सौ ट्रेड लीजिएगा। देखिए अगर आप इसको bank nifty में ढूंढेंगे तो सौ कैंडल ढूंढने के लिए आपको दो सौ दिन लगेंगे, सौ ऐसे पैटर्न ढूंढने के लिए दो सौ दिन लगेंगे। इसीलिए मैं बोलता हूँ पहले Stocks में फॉलो करो। Stocks में आपके पास बहुत सारे ऑप्शन रहेंगे, Nifty फिफ्टी के Stocks में आप हर दस मिनट पंद्रह मिनट पे घूम घूम के देखते रहोगे तो कहीं ना कहीं किसी डाउनफॉल में, किसी डाउन ट्रेंड में आपको ये ग्रेव स्टोन दोजी मिल जाएगी। तो जब सौ कैंडल आप ट्रेड कर लेंगे और उसका सक्सेस रेट सिक्सटी फाइव परसेंट का है, यानी सौ में से सिक्सटी फाइव जो ट्रेड है आपके आपके अनुसार चले हैं और आपके फर्स्ट टारगेट यानी पॉइंट सेवन सेवन तक होके गए हैं, तब समझिएगा कि अब आपको यहाँ पे चार कैंडल की जगह एक कैंडल या दो कैंडल यहाँ पे और ऐड करके अब आपको छः कैंडल देखनी है, फिर आपको आठ कैंडल देखनी है, फिर दो महीने बाद आपको दस कैंडल देखनी है। लेकिन वो तब देखनी है जब आपका सक्सेस सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास रहेगा, तभी देखना है। मान लीजिए आपने कैंडल छः ऐड कर ली लेकिन आपका सक्सेस रेट फिफ्टी परसेंट चला गया, तो आपको वो छः कैंडल ही देखनी है, अभी उसमें ऐड नहीं करना है। कब तक ऐड नहीं करना है? जब तक उसका भी सक्सेस रेट आपका सिक्सटी फाइव परसेंट ना हो। तो देखो चीज़ों को समझिएगा, ये बड़ा <coughs> मैं बार बार बोलता हूँ, बड़ा धैर्य का काम है Candlestick में, और पैसा बनाना भी धैर्य का काम है। यहाँ पे आए हर कैंडल पे हर जगह हर मिनट आप ट्रेड करोगे तो यहाँ पे पैसा नहीं बनेगा, सही अपॉर्चुनिटी आपको ढूंढनी पड़ती है तभी जाके मार्केट यहाँ पे आके पैसा देगा। तो चीज़ों को ध्यान रखिएगा। स्टॉप लॉस मैंने समझा दिया, एंट्री समझा लिया, एग्जिट आपको बता दिया कि मैंने पॉइंट सेवन सेवन पहला टारगेट है या point one point double two इसका दूसरा टारगेट यहाँ पे रहेगा। किसका? पॉइंट सेवन सेवन परसेंट किसका रहेगा? इस ट्रेंड का। ये जो अप ट्रेंड गया है ना, इस अप ट्रेंड का, मान लीजिए ये कैंडल अगर यहाँ से स्टार्ट हुई और ये दस रुपये का मूव किया तो पहला टारगेट हमारा कितना होगा? लगभग साढ़े सात रुपये का पहला टारगेट होगा, दूसरा टारगेट होगा यहाँ पे बारह रुपये के आसपास का। मान लीजिए ये bank nifty है और ये डेढ़, अच्छा हाँ एक चीज़ ध्यान रखिएगा, bank nifty में ये जो मूव होगा कम से कम डेढ़ सौ पॉइंट का होना चाहिए। bank nifty में ये मूव डेढ़ सौ पॉइंट का होना चाहिए और Nifty में यही मूव आपका सत्तर पॉइंट से कम का नहीं होना चाहिए। ठीक है, Nifty में यही मूव सत्तर पॉइंट से कम नहीं होना चाहिए। ये जो ट्रेंड अप ट्रेंड यानी जो पुल बैक है, हमेशा इसको पुल बैक बोलेंगे, अप ट्रेंड नहीं बोलेंगे। ये पुल बैक जो आएगा ना, ये पुल बैक कम से कम सत्तर पॉइंट का पुल बैक होना चाहिए, साठ से सत्तर पॉइंट के बीच का पुल बैक होना चाहिए। और जो bank nifty में ये पुल बैक होना चाहिए कम से कम ये डेढ़ सौ पॉइंट का पुल बैक होना चाहिए। बाकी Candlestick देखिए मैंने वन नाइन्टी नाइन पॉइंट बताया हुआ, ध्यान रखिएगा Candlestick का ये इंपॉर्टेंट है कि कितना मूव होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर डेढ़ सौ पॉइंट का भी मूव कर जाता है तो वहाँ पर हम ग्रेवस्टोन दोजी को फॉलो कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा ये पुल बैक रहेगा, ये अप ट्रेंड नहीं होगा, ये पुल बैक होगा। एक डाउन ट्रेंड स्टार्ट होगा, डाउन ट्रेंड के बाद मार्केट एक पुल बैक देगा और उस पुल बैक के बाद अगर यहाँ पे कहीं पे बनता है ग्रेवस्टोन दोजी तब हम इसे फॉलो करते हैं। तो ये चीज़ें हमेशा ध्यान में रखिएगा। bank nifty में डेढ़ सौ पॉइंट Stocks होगा तो वन परसेंट के ऊपर का मूव अगर Stocks में मिल गया तो हमारा काम हो जाएगा। और Nifty में कम से कम सत्तर पॉइंट, साठ से सत्तर पॉइंट का एक अप पुल बैक यहाँ पे आना चाहिए, उसके बाद बनेगा तभी हम इसे फॉलो करेंगे। अब चलिए मैं चार्ट पे कुछ चीज़ें यह दिखाता हूँ, समझाता हूँ। देखिए अगर आपको सीखना है ना तो ये करना ही पड़ेगा। साल डेढ़ साल आपको बिल्कुल जोगी की तरह, जोगी मतलब समझते हो, संत की तरह यहाँ पे लीन होना पड़ेगा, चीज़ों को देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। मार्केट क्लोज होने के बाद में भी आपको देखना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, हर ट्रेड को आपको लिखना पड़ेगा। जब तक आप ट्रेड को लिख नहीं रहे हो ना तो समझ लेना आपने कुछ भी ट्रेड से सीखा नहीं है। अगर आपने लिख रहे हो तो ही आपको गलतियाँ दिखेंगी, और जब गलतियाँ दिखती हैं ना तभी हम गलतियों में सुधार करते हैं, क्योंकि जब तक गलतियाँ दिखेंगी नहीं तब तक हम गलतियों में सुधार क्या करेंगे, क्योंकि गलतियाँ हमें दिख ही नहीं रही हैं। अब यहाँ पे देखिए हमें यहाँ पे एक ट्रेंड मिला, अब पुल बैक मिला, ये पुल बैक में सात आठ कैंडल हमारी बन गई, और यहाँ पे जाके देखिए ग्रेव ग्रेव स्टोन दोजी बनी है और ये बनी है bank nifty में। जैसे ही इसके नीचे मार्केट ट्रेड करेगा, जैसे ही इसके नीचे ट्रेड करेगा हमें तुरंत इसको ट्रेड करना है। और ये आएगा कहाँ पे, घूम फिर के ये इसी जगह पे आएगा, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड डाउन है ना, तो ये एक बार थोड़ा सा पुल बैक इसको मिलेगा, पुल बैक मिलने के बाद ये वापस धीरे धीरे करके इसी जगह पे आएगा। तो हमारा पहला टारगेट जो यहाँ पे होगा वो आपका अचीव हो जाएगा। इसी तरह से चीज़ों को देखना है, सोचना है। देखिए एसएल यही रखना है। अब एसएल में कोई कंप्रोमाइज़ मत करना। आप लोग क्या करते हो ना, जब ये एक ग्रीन कैंडल बनती है तो आप लोग भागने लगते हो। जब ये भागने लगोगे हर ग्रीन कैंडल पे ना तो पैसा ले ही नहीं पाओगे, क्योंकि मार्केट इसी कंडीशन पे चलेगा। Market red green red green बनाते हुए चलेगा, प्राइस एक्शन को फॉलो करते हुए चलेगा। पिछले हाई को जब ब्रेक, देखिए डरना तभी होता है ना जब पिछले हाई को ब्रेक कर देता है। जब पिछला एक स्विंग हाई बनाया होगा मार्केट, जब उसको ब्रेक करता है तब हमें डरना चाहिए। आप लोग सिर्फ ग्रीन कैंडल के नाम से डर जाते हो। अगर आपने कोई शॉर्ट का ट्रेड लिया हो ना तो ग्रीन कैंडल बनी उसी में आप लोग डर जाते हो, उसमें नहीं डरना भाई, ग्रीन रेड बन के ही मार्केट चलेगा, मार्केट वन वे नहीं जाएगा, ठीक है। तो यही bank nifty में ये यहाँ पे दिख गया। अब देखिए यहाँ पर भी एक, देखिए यहाँ पर भी bank nifty में बना हुआ है। यहाँ पर भी देखिए बहुत अच्छे एक ट्रेंड के बाद में एक पुल बैक हमें मिला है। पुल बैक के बाद में यहाँ पे हमें ग्रेव स्टोन दोजी बनी है। ये वाली जो ग्रीन कैंडल है ये ग्रेव स्टोन दोजी टाइप की ये कैंडल है। एक तरह से है, इसको हम वो शूटिंग स्टार भी बोल सकते हैं, लेकिन ये ग्रेव स्टोन दोजी टाइप की है क्योंकि बॉडी थोड़ी सी कम है। तो इसके बाद देखिए जैसे इसके नीचे गया, अब ये ग्रीन कैंडल, बहुत सारे लोग क्या होंगे इस ग्रीन कैंडल में ही डर के निकल जाएंगे, जबकि आपका एस एल ये है। अगर आप एस एल को प्रॉपरली फॉलो नहीं कर सकते हैं तो Candlestick आपके लिए है ही नहीं। ध्यान रखिए Candlestick में एस एल को प्रॉपरली फॉलो करना होता है, क्योंकि जितना एस एल होता है ना, कम से कम एक, एक भी कोई भी ऐसी कैंडल नहीं है जो कम से कम उससे चार गुना या पांच गुना का रिटर्न आपको ना दे। यानी one into four, one into five का रेशियो तो ऑटोमेटिक बन ही जाता है Candlestick में, क्योंकि Candlestick का एसएल हमेशा छोटा होगा। अगर ऐसे आपके चार एसएल हो गए ना, ध्यान रखिएगा चार भी एसएल हो गए और अगर आपका एक ट्रेड सही हो गया ना तो सारा लॉस आपका कवर हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। इसलिए प्रॉपर करते रहना। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि सौ ट्रेड जब तक आप नहीं लोगे ना तब तक आपको कॉन्फिडेंस आएगा ही नहीं। सौ ट्रेड में सिक्सटी फाइव परसेंट का आपका सक्सेस रेट आना चाहिए तो आप कैंडल ऐड करना। और जब थोड़ी दिन मेहनत करोगे ना तो ये सिक्सटी फाइव नहीं बल्कि ये एट्टी फाइव, नाइन्टी का नाइन्टी परसेंट आपका चला जाएगा, लेकिन सही कंडीशन पे फॉलो करोगे तब। ऐसा नहीं कि कहीं भी Candlestick बन गई, कहीं भी शूटिंग स्टार बन गई तो उसको आपको ट्रेड करने लगोगे तो मार्केट आपको पैसा देगा। कहीं पर भी ट्रेड करने का मार्केट पैसा नहीं देता है, सही जगह, सही जगह पर ट्रेड करोगे तब मार्केट आपको पैसा देगा।
अब यहाँ पे देखिए ये Nifty में बना हुआ है। Nifty में देखिए ये Nifty नीचे की साइड में आया, एक ऊपर की साइड में थोड़ा सा पुल बैक मिला, इसके पहले का एक हाई लगा हुआ है। यहाँ पे देखिए ये बनी ग्रेव स्टोन दोजी, यहाँ पे बनी ग्रेव स्टोन दोजी, और जैसे इसके नीचे निकला मार्केट धड़ाधड़ धड़ाधड़ करके नीचे की साइड में यहाँ पे आ गया और जो हमारा टारगेट था वो टारगेट यहाँ पे इसने अचीव कर दिया। हमेशा ध्यान रखिएगा टारगेट में जल्दी मत कीजिएगा, क्योंकि Candlestick बहुत छोटा एसएल होता है यार, एसएल लेके भी जाएगा ना तो कुछ लेके नहीं जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। अगर आप थोड़ा सा भी एनालिसिस करते हो और सही जगह पे Candlestick को ढूंढ-, ढूंढते हो ना तो मार्केट पैसा आपको दे के ही जाएगा। यहाँ पे देखिए यहाँ पर भी मार्केट का ट्रेंड यहाँ पे डाउन होके आया, थोड़ा सा यहाँ पे पुल बैक मिला, पुल बैक के बाद यहाँ पे ग्रेव स्टोन दोजी मिला और जैसे ग्रेव स्टोन दोजी के नीचे निकला मार्केट जबरदस्त यहाँ पे मूवमेंट दिया। हाँ यहाँ पे वन परसेंट तो नहीं आया, लेकिन पॉइंट सेवन सेवन वाला हमारा टारगेट यहाँ पे देके कंसोलिडेट करने लगा और कंसोलिडेट करके धीरे धीरे ऊपर जाने लगा। तो ये चीज़ों को समझना पड़ेगा, एक्सपीरियंस के साथ में ये सब सारी चीज़ें आपको समझ में आने लगेंगी। ये मैं कितना भी सिखाऊंगा समझ में नहीं आएगा, ये एक्सपीरियंस के साथ में समझ में आएगा आपको। जैसे जैसे आप ट्रेड करोगे चीज़ें आपके लिए अच्छी होती जाएंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर इस, इस वीडियो पे कम से कम ढाई लाख से ज़्यादा व्यू नेक्स्ट संडे तक आ जाते हैं तो मैं आप लोग के लिए एक bank Nifty का बहुत अच्छा सेटअप डालने वाला हूं। तो ढाई लाख कम से कम, देखिए मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, बहुत दिनों से मैंने बताया नहीं तो बहुत सारे व्यू कम हो गए। तो यहाँ पे कम से कम 2.5 लाख व्यू आने चाहिए, कम से कम यहाँ पे आठ हज़ार कमेंट आने चाहिए इस वीडियो पे, कम से कम आठ हज़ार कमेंट आने चाहिए और कम से कम यहाँ पे एक हज़ार शेयर आप लोग वीडियो को जरूर कीजिएगा। एक हज़ार लोगों के पास आप लोग वीडियो को शेयर कीजिएगा, वहाँ पे शेयर बटन है वीडियो के नीचे आ जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके या आप अपने व्हाट्सअप पर भी अपने फ्रेंड अपने सोशल मीडिया पे इसको शेयर कर सकते हैं। और कम से कम यहाँ पे बाईस हज़ार लाइक आने चाहिए, बाईस हज़ार से ज़्यादा लाइक यहाँ पे आते हैं तो मैं नेक्स्ट संडे को एक वीडियो बना के डालूंगा आप लोग के लिए, एक सेटअप की bank Nifty का बहुत बेहतरीन सेटअप बना के डालूंगा, उस वीडियो को भी देखिएगा। लेकिन इस पे और जो वीडियो मैं कल डालने, यानी जो वीडियो सैटरडे और संडे दो वीडियो डालने वाला हूँ, दोनों वीडियो पे ये सारी चीज़ें कंडीशन अप्लाई है, इसको आप लोग जरूर फॉलो कीजिए, जिससे मैं आप लोग के लिए नेक्स्ट वीडियो, देखिए इससे क्या होता है ना, हम लोग को भी मोटिवेशन मिलता है। अभी रात के बारह बज गए, मुंबई इंडियंस मैच हार गई, तो मैं जब बैठे बैठे कुछ नहीं सोचा तो मैं सोचा वीडियो बना के आप लोग के लिए डाल ही देता हूँ। तो मैं यहाँ पे बैठ के वीडियो बना रहा हूँ, हो रहा टाइम हो रहा साढ़े बारह, ये वीडियो बनाते बनाते एक बज जाएगा मेरे लिए। उसके बाद फिर मैं bank Nifty वीकली चार्ट की वीडियो बनाने लगूंगा, तो फिर इसी इसी तरह से जगह रह जाऊंगा मैं आप, आप लोग के लिए वीडियो बनाने के लिए। तो बस आप लोग का इतना काम है, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए। अब यहाँ पे देखिए ये Stocks का चार्ट है या नहीं Nifty का है, तो Nifty में देखिए यहाँ पर भी टॉप पे यहाँ पे जाके बना है, एक अच्छा ट्रेंड के बाद में पुल बैक मिला, पीछे साइड में गिरा हुआ है, पुल बैक मिला, उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके मार्केट नीचे की साइड में यहाँ पे आ रहा है। अब इसके बाद देखिए ये Stocks में देखिए वो Stocks ऊपर से नीचे आया, एक पुल बैक मिला, यहाँ पे एक shooting star sorry grave stone doji मिली और ये ग्रेव स्टोन दोजी इसको नीचे की तरफ लेके आ गई। जो, जो हमारा टारगेट था वो टारगेट यहाँ पे इसने अचीव कर दिया, जो हमारा टारगेट था उस टारगेट को यहाँ पे इसने अचीव कर दिया है। तो बस चीज़ों को समझिएगा। देखिए ये कैंडल दिखती बड़ी है, आप ऐसे जब प्रॉपर फॉलो करने लगोगे ना तो मैं बोलता हूँ ना दस में से आठ बार तो आपके टारगेट हिट होंगे ही होंगे, लेकिन उसके लिए कम से कम आपको पहले सौ ट्रेड लेने पड़ेंगे। पहले सौ ट्रेड में आप जज मत करो, पहले सौ ट्रेड सिर्फ लेना सीखो, सही जगह पे पकड़ना सीखो, सही जगह पे देखना सीखो। इंपॉर्टेंट ये है क्या हमने Candlestick को सही जगह पे देखा। बहुत सारे लोग यहाँ पे देखते हैं, दो कैंडल के बाद देखते हैं, एक कैंडल के बाद भी देखने लगते हैं और बोलते हैं सर यहाँ पे हैमर बन गई, यहाँ पे शूटिंग स्टार बन गई, यहाँ पे बुलिश सिग्नल।
अरे भाई ऐसे नहीं देखा जाता, एक पैटर्न मैंने बताया, एक रूल्स मैंने बताया, उस रूल्स को फॉलो करके देखोगे तभी मार्केट आपको पैसे देगा। ऐसे नहीं Candlestick कहीं पर भी जाके देख लोगे तो Candlestick आपको पैसे देगी। यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे ट्रेंड के बाद यहाँ पे भी बना है, बहुत अच्छा यहाँ पे मूवमेंट मिला और नीचे की साइड में ये भी आ रहा है। यहाँ पे यहाँ पर देखिए एक मार्केट डाउन ट्रेंड मिला, डाउन ट्रेंड के बाद एक पुल बैक मिला, पुल बैक के बाद यहाँ पे ग्रेव स्टोन दोजी बना और ग्रेव स्टोन दोजी बनने के बाद में ग्रेव स्टोन दोजी उसी जगह पे आ गया जहाँ से इसने अपनी जर्नी स्टार्ट की थी। यहाँ पर भी देखिए मार्केट का एक ट्रेंड डाउनफॉल मिला, उसके बाद एक पुल बैक मिला और पुल बैक के बाद यहाँ पर देखिए जैसे इसके नीचे, देखिए जैसे ही इसके नीचे आएगा बहुत अच्छा मूव मिलेगा। लेकिन हाँ लाइव मार्केट में ना ये चीज़ें ट्रेड लेने में आपको हिम्मत नहीं मिलेगी यहाँ पे। क्यों? क्योंकि मार्केट क्या हो रहा है, कंटिन्यू आपको दिख रहा है कि मार्केट ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पे अगर कोई निगेटिव ट्रेड लेने के लिए आपको बोलेगा तो आप नहीं ले पाओगे। तो यही चीज़ें, यही कॉन्फिडेंस आपको बिल्ड करना है। जब छोटी छोटी क्वांटिटी, दस क्वांटिटी, पाँच क्वांटिटी Stocks में ट्रेड करोगे ना तो ये कॉन्फिडेंस बिल्ड करेगा और यही कॉन्फिडेंस जब आप bank Nifty option में लेके आओगे तो पैसा बनेगा। पहले कॉन्फिडेंस आपका स्टॉक से ही बनेगा, bank Nifty ट्रेड करके कॉन्फिडेंस नहीं बनता है। Bank Nifty ट्रेड करके पैसा कमाने के लिए लोग आते हैं यहाँ पे, तो ये ध्यान रखिएगा। अगर आपको सीखना है तो Stocks में जाके दस ट्रेड लो दिन में, पाँच ट्रेड लो, दो दो क्वांटिटी लो, पाँच पाँच क्वांटिटी लो, दस दस क्वांटिटी लो, ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी लो, ज़्यादा सॉरी ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे चीज़ों को देखो, ज़्यादा से ज़्यादा Candlestick को देखो, सीखो, समझो कौन सी Candlestick आपकी सक्सेसफुल हुई, कौन सी अनसक्सेसफुल हुई, वो सब सारी चीज़ें जब ट्रेडिंग जर्नल पे लिखोगे ना, स्टार्ट करोगे ना, तो आपके फ्यूचर की चीज़ें आपको दिखनी स्टार्ट होंगी। कैंडल बनने तभी आपको चीज़ें समझ में आने लगेगी कि ये Candlestick हमारे काम की है या नहीं है, ये प्रॉपर जगह पे बनी है या नहीं बनी। ये चीज़ें कब समझ में आएंगी? जब आप देखोगे, देखोगे नहीं, लिखोगे नहीं तो चीज़ें कुछ भी समझ में आने वाली नहीं है। तो वीडियो को देखिए ध्यानपूर्वक, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपको कैंडल नेक्स्ट वीडियो चाहिए जो सेटअप की तो फटाफट इस वीडियो को लाइक और शेयर भी आप लोग को करना है। ध्यान रखिएगा इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करते रहिए अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, जहाँ पे हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप भी हमारे लर्निंग ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक के जरिए जाके आप Zerodha, Angel Broking, Upstox, Lion, Blue Fire, S direct में किसी एक के साथ डीमेट अकाउंट ओपन करके आप हमारे लर्निंग ग्रुप से जुड़ सकते हैं।